Hello friend, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से पास्ता। सही सुन रहे हैं आप, गेहूँ के आटे से ही पास्ता आज हम बनाएँगे। देखिए कभी-कभी ऐसा हो जाता है ना, मेरे भी साथ ऐसा होता है और आपके भी साथ ऐसा हो जाता होगा कि कभी-कभी घर पे कोई भी नाश्ते के लिए कोई भी सामान नहीं होता तो बच्चे भी जिद करने लगते हैं और हमें भी समझ में नहीं आता कि हम क्या बनाएँ और क्या खिलाएँ। और बच्चे तो बार-बार कहते हैं कुछ ना कुछ नाश्ते में चाहिए हमें, तो आप बना के दीजिए हमें। तो आपको समझ में नहीं आता होगा। तो आज मैं गेहूँ के आटे से आपको बहुत ही बेहतरीन सा नाश्ता बनाना बताऊंगी। यहाँ पे मैंने रोटी बनाने के बाद जो मेरा गेहूं का आटा बच गया है वो मैंने ले लिया है। अगर आपके पास बचा हुआ आटा नहीं है तो आप फटाफट से थोड़ा सा आटा लेकर डो तैयार करिए, उससे आप बना लीजिए। तो देखिए इतना डो हमारा बचा है, तो इसी से हम बनाएंगे आज नाश्ते को। इसे हम रखते हैं साइड में और मैं आपको दिखा देती हूँ हमें क्या चाहिए बनाने के लिए। इसको बहुत ही टेस्टी बनता है, एकदम मसालेदार बनाने के लिए। मसाले हमारे देखिए आप, यहाँ पे मैंने नमक ले रखा है, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक थोड़ा सा ज़्यादा है तो इसे मैं दो बार यूज करूँगी, इसलिए आप अभी वीडियो में देखते जाइएगा। और यहाँ पे लिया मैंने धनिया पाउडर और ये लिया है मैंने हरी संस मसाला, ये गरम मसाला, थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ले रखा है मैंने जीरा साबुत। और यहाँ पे लिया है मैंने हल्दी पाउडर, ये तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर ले रखा है मैंने, और ये लिया है आमचूर पाउडर, थोड़ी सी ले रखी है मैंने चीनी और हींग चाहिए हमें। तो आप अगर अपने मनपसंद कोई से भी मसाले इसमें से स्किप करना चाहते हैं और जो रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं, अपने हिसाब से आप मसाले का टेस्ट इसमें दे सकते हैं। और थोड़ी सी हम सब्जियां इसमें डालेंगे फ्राई करते समय। तो यहाँ पे मैंने बड़ी साइज़ की एक प्याज लेकर कट कर ली है और यहाँ पे मैंने दो टमाटो को लेके बड़े साइज़ के बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और ये मैंने लहसुन को इस तरह लंबे पीसेस में कट किया है, अदरक को लंबे पीसेस में और मिर्ची को भी मैंने लंबे पीसेस में कट किया है। और हमें चाहिए एक पैकेट मैगी मसाला या तो फिर पास्ता मसाला। मैं तो इसे पास्ते फ्लेवर का बनाना, बनाने वाली हूँ और बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने पास्ता मसाला एक पैकेट ले रखा है। अगर आप मैगी वाला फ्लेवर देना चाहते हैं इसे तो मैगी वाला फ्लेवर देने के लिए मैगी मसाला आप यूज करें। और हमें इसको बनाने के लिए कुछ नहीं चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम इसका पास्ते का शेप दे देते हैं इसे। मैंने ये चॉपिंग बोर्ड ले लिया है और ये डो ले लिया है मैंने। तो डो को हम इस तरीके से पहले हाथ से थोड़ा सा मसल लेते हैं। मैंने यहाँ पे दो लोइयाँ बनाकर तैयार कर रखी है और इन लोइयों से हम मोटी वाली रोटी नहीं बनाएंगे, ये आप ना समझिए। इसके हम पहले बड़ी सी पूरे चॉपिंग बोर्ड पे हम इसको बेल लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। ये थोड़े से देखिए थोड़े से दरार आ गए हैं, तो इससे कोई लेना देना नहीं है। अभी हम इसे पहले बेल लेते हैं और सूखा आटा छिड़क छिड़क कर बेलना है हमें। ऐसे बेलें अगर आप तो थोड़ा सा चिपक जाएगा, इसलिए मैं कह रही हूँ इस तरीके से आपको सूखा आटा ऐसे छिड़कना है और इसी में आपको ऐसे घुमा के बेल लेना है। तो मैं इसे बेल के तैयार कर लेती हूँ पहले।
बड़ी सी रोटी हमने देखिए बेल कर तैयार कर ली है और अब हम इसे कट करेंगे। यहाँ मेरे पास देखिए एकदम छोटी सी ग्लास है। अगर आपके पास इस तरीके की ग्लास हो तो आप ग्लास ले लीजिए, वरना फिर आप कटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। कट करना बहुत आसान होता है। सारी छोटी छोटी पूड़ियाँ हमने कट कर ली है। अब हम एक्स्ट्रा वाले पार्ट को इस तरीके से हटा के फिर से इसकी हम इसी तरीके से बेल के बना लेंगे। हमने जो इसे कट कर रखा है पूड़ी को तो अब हम इसे सेप देते हैं पास्ते का। इस तरीके से देखिए हमें ऐसे उठाना है, यहाँ से देखिए अटैच करना है, यानी कि जॉइंट कर देना है। और अब हम इसे इस तरीके से यहाँ से यहाँ से इसे उठा के ऐसे दबा देंगे। ये देखिए कितना इजी होता है इसे बनाना और कितना प्यारा लगता है, बहुत ही इजी तरीके से ये बन जाता है। तो आप ऐसे ही ट्राई करें, अगर नहीं समझ में आया तो मैं दूसरा आपको बना के फिर से दिखाती हूँ, आप इसमें समझ लीजिए। देखिए ऐसे ही हमें उठाना है और यहाँ से इसे इस तरीके से करना है, फिर उसके बाद हमें इसे पकड़ना है और इधर से पकड़ना है, इसे हमें जॉइंट कर देना है। आ गया ना समझ में? आप हो ही इतने समझदार कि समझ में आ ही जाएगा। तो अब हम ऐसे ही सारा अपना बनाकर तैयार कर लेते हैं। एक प्लेट में हमने बना लिया है और देखिए कितना प्यारा लग रहा है, कितने बढ़िया तरीके से हमने सबको सेप दे दी है। तो ऐसे ही आपको भी सेप देना है। और जब आप नीचे प्लेट में रखें इसे बनाकर पास्ते को अपने, तो नीचे आप थोड़ा सा सूखा मैदा या सूखा आटा छिड़क दें ताकि आपको निकालने में आसानी हो, इसलिए मैं कह रही हूँ। तो चलिए हम पानी को भी साथ में बॉईल कर लेते हैं और उसके बाद पानी बॉईल होता रहेगा और फिर हम और बनाकर तैयार करेंगे। पानी को हम बॉईल करेंगे इस पतीले में और पानी को गर्म होने से पहले हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा नमक। और अब हम कवर कर देते हैं पानी को। पानी में ध्यान रखिए अच्छा खासा उबाल आना चाहिए एकदम अच्छे से। जब आपका पानी बॉईल होता रहेगा तो आपके पास्ते एकदम बढ़िया से इसमें बॉईल हो जाएँगे। तो पानी को हम बॉईल होने देते हैं। पानी हमारा बॉईल हो चुका है अच्छे से, ये देखिए। अब हम अपने ये बने हुए सारे पास्ते डाल देते हैं और ध्यान रखिए इन्हें एक बार हम इसे ऐसे ही पकाएँगे, फिर उसके बाद हम इन्हें दो से तीन बार बॉईल करेंगे तभी ये अच्छे से पकेंगे। और अच्छे से पानी जब तक बॉईल ना हो तब तक आप डालें ना, वरना ये कच्चे रह जाएँगे। तो हम 10 मिनट इन्हें अच्छे से गर्म पानी में बॉईल करके पका लेंगे तो ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं रह जाएँगे। तो हाथ को बचाते हुए ऐसे ही हम सारा डाल देते हैं भगोने में। अब हम सारे पास्ते को डाल चुके हैं तो इसे कर देते हैं कवर और अच्छे से हम इसे पका लेते हैं। पास्ते को हमने पाँच मिनट घड़ी को देखते हुए पका लिया है और ये देखिए ये कच्चे बिल्कुल नहीं है, मैं आपको अभी ठंडा हो जाएगा तो दिखाऊँगी। और जितना अच्छे से आप पकाएँगे, उतने ही बढ़िया तरीके से ये पक जाएँगे। तो कच्चे ना रहे, इस बात का ध्यान रखिए। अब हम छन्नी में इस तरीके से सारा निकाल के छान लेते हैं अपने सभी पास्ते को। सारे पास्ते को मैंने छन्नी में छान लिया है और नीचे कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। तो अब हम लगाएँगे तड़का अपने पास्ते में। तो अच्छे से तेल को हम पहले गर्म हो जाने देते हैं। रिफाइंड ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें डाल देते हैं दो से तीन पिंच हींग और साथ में हम डाल देते हैं ये जीरा। इनको हम थोड़ी देर पका लेते हैं। अब हम डालेंगे इसमें ये अदरक और लहसुन और साथ में हम डाल देते हैं ये कटी हुई मिर्च और प्याज को भी हम साथ में डाल देते हैं और इनको हम अच्छा सा कलर आने तक पका लेते हैं। प्याज, मिर्च, बाकी हमारे सारे चीज़ें पक चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं ये कटे हुए टमाटो और इनको भी हम अच्छे से थोड़ी देर पका लेते हैं। आप चाहें तो थोड़े से नमक भी डाल दें, टमाटो जल्दी पक जाएँगे। टमाटो हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से देखिए सॉफ्ट हो गया है, पक चुका है। तो अब हम एक एक करके सभी मसाले इसमें ऐड कर देते हैं। इस तरीके से ये तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और मसाले भी अपने हिसाब से और सब्ज़ियाँ चाहें तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कौन सी सब्ज़ी आपको डालनी है। बीन्स भी डाल सकते हैं आप इसमें और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, मैंने तो आपको एकदम इजी तरीका बताया है जो कि हमेशा सभी के किचन में आसानी से अवेलेबल होता है, मिल जाता है। तो ऐसे ही हम सारे मसाले अपने डाल देते हैं इसमें। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब पानी। पानी डालने से क्या होगा, मसाले हमारे अच्छे से पक जाएँगे। तो इनको हम एक मिनट पका लेते हैं। मसालों को हमने अच्छे से पका लिया है और आपको भी इसी तरीके से बिल्कुल पकाना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये जो हमने मसाले ले रखे हैं, पास्ता मसाला। अच्छे से हम पास्ता मसाले को भी मिक्स कर देते हैं। और हाँ एक बात और, अगर आप चीनी डालें तो बहुत ज़्यादा ना डालें, आधी चम्मच ही चीनी डालें, उससे ज़्यादा अगर डालेंगे तो टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। इसलिए मैं आपसे ये कह रही हूँ। और देखिए जो हमने पास्ते को बॉईल करके रखा है, अब हम उसे कढ़ाई में डालेंगे। डालने से पहले मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ। ये देखिए, ऐसे दबाते ही देखिए कैसे टूट गया ना। तो ऐसे ही टूटना चाहिए। जब आप दबाएँ तो ऐसे टूट के अलग हो जाना चाहिए, तब आप समझे कि अच्छे से आपने बॉईल किया है। तो अब हम सारा इसमें डाल देते हैं और डालने के बाद अच्छे से हम इसे मिक्स कर देते हैं। मिक्स करते हुए हम एक मिनट इसे और पकाएँगे। मैंने जो ये पास्ते की पूड़ियाँ काटी है आटे से, तो इसे मैंने बड़ी ग्लास से कट किया है क्योंकि मेरे पास छोटी ग्लास थी नहीं। अगर आपके पास छोटी ग्लास हो तो आप एकदम छोटी ग्लास से छोटे-छोटे ये पूड़ियाँ काटेंगे तो आपके एकदम सेम मार्केट जैसे पास्ते बनकर तैयार हो जाएँगे। मेरे बड़े हो गए क्योंकि मैंने बड़े ग्लास से कट कट कर रखी थी पूड़ियाँ, इसीलिए तो एक मिनट हम इसे पका लेते हैं अच्छे से, अच्छा सा टेस्ट आ जाए, मसाले भी अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाएँ।
पास्ता हमारा एकदम बनकर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं सारा। बहुत ही टेस्टी होगा खाने में ये, आप देख के बता ही सकते होंगे। एक प्लेट में सभी पास्ते को हमने निकाल लिया है, सर्व कर लिया है। पास्ते देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ना, एकदम मसालेदार। कोई भी नहीं बता सकता कि आपने इसे आटे से बनाया है। और एक बार के लिए तो आप किसी को खाने के लिए इसे देंगे तो सभी आपसे बार बार पूछेंगे कि आपने इसे बनाया कैसे है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करिए, बच्चे जिद करें तो आप इसे बनाइए, आसानी से घर पे बन जाएगा और घर के बचे कुचे सामान से ये बन जाएगा। तो हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। देखिए पास्ता हमने कितने अच्छे से बॉईल किया है। देखिए फॉग में कितने अच्छे से आ जाता है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए, लाइक ज़रूर किया करिए। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है और अपना प्यार और सपोर्ट मुझ पर ऐसे ही बनाए रखिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे अगले वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.